हेलो गाइस कैसे आपस भी तो गाइस जैसे कि आपस भी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो इसमें मेरे पास बुया का माइक है जिसकी अन्बोक्सिंग में आपके सामने करके बताने वाला हूँ कि आपको इसके अंदर क्या-क्या फीचर्स वगेरा देखने के लिए मिलते हैं व इसके साथ में एक वायड पॉलिफिन देखने के मिलते हैं इसके बातफ अगर हम आगे बढ़े तो हमें कुछ यह डोकुमेंटरी वगरा देखने करें लेते हैं वाक्स बाकी खाली सको फ्र handout करें तो इसके लिए अंदर हम एक सेल देखने के लिए मिलता है इसके बाद एक ही आपको माइक के उपर लगता है वो इसके लिए और एक इनजक्टर देखने के लिए हैं अग्र आप अपने DSLR के अंदर इस इस बुईया माइक को यूज़ करते थे तो आप इसे लगा सकते हैं कि इसके बाद गायC हमें एक बैग देखने के लिए मिलता है हम सिम्पली से ऊपन लेते हैं। आपको एक कैमरा लगाना पड़ीग वरना ये माइक यूस नहीं होगा। तो guys इस cell को लगाने के लिए आपको simply इसे यहां से कसके पकड़ना और जोर से घुमाना यह घूम जाएगा कुछ इस परकार और यह बाहर आ जाएगा तो हम इसे बाहर निकाल लेते हैं इसके बाद guys आपको इसके अंदर एक रसी देखने के मिलते ही इस परकार के आपको इसे निचे करके इस cell को लगाना है guys आप ध्यान रखेगी यह रसी है इसके निचे आनीचे इसके ओपर यह cell होना चाहिए तो हम इसे कुछ इस परकार से लगा लेते हैं तो guys अगर आपको इस cell को बाहर निकालना है तो आपको इस रसी को सिंपली खींच देना और आपका जो cell है वो बाहर आ जाएगा इसलिए यह रसी यहाँ पर दी गई है तो guys आप इस बात का अध्यान जूरूर रखेगी यह cell यह जो रसी है इस cell के निचे आनीचे आनीचे यह कुछ इस परकार फिर guys आप इस रसी को थोड़ा गुमा के इस box को फिर से यहाँ पर ओफ करते फिर guys आपको इसके अंदर मापको features दिखाता हूं कि क्या मिलते है इसके अंदर guys आपको इस परकार के बटन देखने के मिलते है अगर आप camera से अपने device में shooting वगएरा करे तो आप simply से उपर कर दे और अगर आप smartphone से इस mic को use करें तो आप इसे simply निचे कर दे बस यह feature आपको इसके अंदर देखने के मिलते है इसके बाद यह noise वाला आपको देखने के मिलता है आप simply इसके अंदर इसको ऐसे गुमा के लगा दे थोड़ा इतना करने के बाद guys हमारा जो यह बूया माइक है यह ready हो जाता है यूस करने के लिए तो guys अब हम बात करते हैं कि हम इस बूया माइक को use कैसे कर सकते हैं तो बूया माइक guys हर एक application में use आप नहीं कर सकते हैं इसे use करने के लिए आपको अपने play store को open करना और वहां पर जाके open camera नाम से आपको एक application देखने के मिलते है आपको simply से download कर लेना है इसका link में my video की description में दे दूँआ इसके बाद guys आपको simply settings को open करना है यहाँ पर जाके video settings के अंदर जाना है और इसके अंदर निचे जाओगे तो आपको एक setting देखने के मिलेगी recording setting यह audio resource वाली आपको simply इसके अपके कर देना है इसके बाद guys आपको जो fourth number option देखने के मिलता है optimize for voice आपको simply इसके select कर देना है अब guys आप अगर अपने बुया माइक को use करोगे तो आपको एक अच्छी voice बुया माइक से देखने के मिलेगी अगर आप किसी भी और application जिससे camera के application वगेर आती है उसमें बुया माइक को लगा होगे तो आपको बिल्कुल भी sound अच्छी देखने के लिए नहीं मिलेगी क्योंकि यह work ही आपके जो device है उसके अंदर नहीं करेगा अब guys मैं आपको एक बार इसका sound भी सुना देता हूँ कि कैसा देखने के मिलता है अभी जो आपको sound आ रहा है वो मेरे earphone का जो माइक होता है उससे आ रहा है अब मैं आपको इस भुया माइक को यूज करकी भी sound एक बार सुना देता हूँ जैसा कि guys आपस भी अभी जो sound सुन पा रहे है वो आपको भुया माइक से देखने के लिए मिल रहा है जैसा कि आपस भी आप difference देख सकते कि पहले earphone के माइक से आपको जो sound देखने के लिए मिल रहा था और अब जो sound आपको भूया माइक से देखने के मिलता है उन दोनों में कितना difference है तो guys इसलिए मैंने इस भूया माइक को purchase किया है guys अब आपको फिर से जो हमारा earphone है उसकी sound सुनाई दे रही है अब guys सबसे पहले मैं आपको recommend करूँगा कि अगर आप अपने smartphone में इस भूया माइक को use करते है आपको अगर इसे DSLR कैमरा में connect करना तो आपको simply इसके अंदर इसको लगाना है और फिर आप इसे कैमरा के अंदर लगा सकते हो तो guys मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको DSLR यूस नहीं करना तो आप इसे संबाल कर छोड़ दे एक परका अब guys अगर इसकी length की बात करें तो आपको काफी अच्छी length देखने के मिलती है अगर आप अपने कैमरे या फिर स्मार्टफोन से थोड़ा दूर भी हो तो भी आप इसे अच्छी तरह use कर सकते हैं आपको एक अच्छी quality और अच्छी length देखने के मिलती है और guys अगर इसकी price की बात करें तो मैंने इसे offline market से 500 रुपए के अंदर purchase किया है हो सकता है आपके offline market में आपको कम ज़्यदा देखना के लिए मिले और guys मैं आपको बता दू कि यह unboxing से related मेरी first video है अगर आपको कुछ problem हो रही हो मेरी बातों को समझने के लिए तो guys please उसके लिए sorry आप मुझे माफ कर दें और guys अगर आपको ऐसी unboxing वीडियो से अच्छी लगते हो तो आप मुझे support जरूर करें वीडियो को like और share जरूर करें तक कि मुझे motivation मिलते हैं आपके लिए वीडियो बनाने के लिए बाकी guys इसके अंदर आपको कुछ भी new देखने के लिए नहीं मिलता जैसे कि मैंने आपको होता है cell और इंडेक्टर ऐसे कुछ parts वगएर इसके अंदर देखने के मिलते हैं बाकी वरक अच्छा करता है आपको sound quality इसके अंदर अच्छी देखने के मिलते है length वगएर भी अच्छी अगर आप YouTube वीडियो या फिर vlog वगएर आपनाते हो तो आपको एक अच्छी audio quality इसके अंदर देखने नहीं मिलते हैं बाकी guys आपको अगर वीडियो में कुछ अच्छा लगा हो तो चैनल को subscribe और वीडियो को like जुरूर कर लें चलिए मिलते हैं वमारे किसी next वीडियो में